Hello guys, welcome back to Tushar vlogs. आज है हमारे सामने the brand new Maruti Grand Vitara Zeta plus complete hybrid 2023 variant और जो इसका हाइब्रिड वर्जन है ये ज़ेटा प्लस वेरिएंट से स्टार्ट होता है। सबसे पहले बात करते हैं इसकी प्राइसिंग के बारे में। ये स्टार्ट होती है ten lakh forty five thousand three hundred forty rupees ex showroom and goes till nineteen lakh sixty five thousand three hundred thirty six rupees ex showroom. इसकी खास बात यह है कि कंपनी क्लेम करती है twenty seven point ninety seven K M P L की माइलेज, जो एक बहुत ही बढ़िया माइलेज है। आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली इस प्रोडक्ट को ख़रीदने के बाद। और इसकी जो लुक्स है बहुत ही प्यारी है, बहुत ही बढ़िया फील होने वाली है गाड़ी आपको। इसका जो कलर है आपके सामने ये बहुत ही बढ़िया फील हो रहा है, जिससे जो प्रीमियमनेस है वो गाड़ी में ऐड हो जाती है बहुत ही बढ़िया तरीके से। ओवरऑल जो लुक है गाड़ी की वो बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही शानदार है। अब सबसे पहले बात करते हैं इसकी फ्रंट लुक के बारे में। फ्रंट से गाड़ी देखने में बहुत ही बढ़िया लग रही है। यहाँ पर हमें L E D D R Ls मिल जाती है, ये इंडिकेटर का भी काम करती है और नीचे आपको L E D projector setup मिल जाता है। यहाँ पर ग्रिल पे आपको क्रोम फिनिश मिल जाती है, सुजुकी का लोगो मिल जाता है। देखने में बहुत ही बढ़िया लग रही है इसकी ग्रिल। ओवरऑल जो लुक है गाड़ी की वो बहुत ही बढ़िया आपको मिलने वाली है। अब बात करते हैं इसकी साइड प्रोफाइल के बारे में। तो साइड से भी देखने में गाड़ी आपको बहुत ही बढ़िया फील होने वाली है। यहाँ पर हमें 17 इंचज़ के अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, डायमंड कट 225 60 आर 17 इंचज़ की प्रोफाइल आपको यहाँ पर मिलने वाली है। जो इंडिकेटर की प्लेसमेंट है वो आपको ओ आर वी एम्स पे ही मिल जाती है और यहाँ पर हमें क्रोम विंडो गार्निश भी मिल जाती है, डोर हैंडल्स पे रिक्वेस्ट सेंसर भी मिल जाता है, जो एक बढ़िया बात है। ओवरऑल जो लुक है साइड से वो बहुत ही बढ़िया आपको देखने को मिलने वाली है। अब बात करते हैं इसकी बैक प्रोफाइल के बारे में। तो बैक से भी देखने को देखने में गाड़ी आपको बहुत ही बढ़िया लगने वाली है। ओवरऑल जो लुक है गाड़ी की वो बहुत ही प्यारी आपको मिलने वाली है। यहाँ पर हमें कंप्लीट एलईडी टेल लाइट्स मिल जाती हैं, जो रात को आप रात को जो इसकी लुक होगी वो बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पर हाइब्रिड की बैजिंग मिल जाएगी, यहाँ पर इंडिकेटर की प्लेसमेंट, रिवर्स लैम्प और रिफ्लेक्टर यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाले हैं। नीचे आपको फोर पार्किंग सेंसर्स भी मिल जाएंगे, जो बहुत ही बढ़िया बात है। यहाँ पर हमें wiper, defogger, high mount stop lamp and shark fin antenna मिल जाता है। अब बात करते हैं इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी के बारे में। तो यहाँ पर हमें 45 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है, जो बहुत ही बढ़िया बात है और ओवरऑल जो लुक है बहुत ही बढ़िया है। अब बात करते हैं इसकी बूट स्पेस के बारे में। तो बूट इसका देखने में बहुत ही बढ़िया है, लेकिन जो पीछे इसकी हाइब्रिड की बैटरी है वो रखी हुई है, जिससे जो बूट स्पेस है वो कम हो जाता है। वैसे तो ठीक है, मतलब थोड़ा सा आपको कम मिलेगा इसके स्मार्ट हाइब्रिड वेरिएंट से। यहाँ पर हमें पार्शियल ट्रे भी मिल जाती है। सो ये थी इसकी बूट स्पेस की डिटेल्स।
सो, अब बात करते हैं इसके इंजन के बारे में। तो यहाँ पर हमें 1.5 लीटर का three cylinder petrol hybrid engine मिल जाता है, जो प्रोड्यूस करता है 91.18 bhp and 122 Nm of torque. Company claim करती है 27.97 kmpl की माइलेज, लगभग 28 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज, जो बहुत ही बढ़िया माइलेज है। ओवरऑल जो फिट एंड फिनिश है बहुत ही बढ़िया है। सो ये है इसकी इंजन की डिटेल्स। सो गाइज़ ये थी इसकी सारी एक्सटीरियर की डिटेल्स। आई होप आपको गाड़ी बाहर से बहुत ही बढ़िया लगी होगी। मुझे पर्सनली गाड़ी बहुत ही बढ़िया फील हुई और मुझे ये कलर भी बहुत प्यारा लगा। अब बात करते हैं इसके इंटीरियर्स के बारे में। सो इंटीरियर में जाने से पहले बात कर लेते हैं इसकी की के बारे में। तो यहाँ पर हमें दो रिमोट कीज़ मिल जाती है, जो बहुत ही बढ़िया लुक है इनकी। सो अब चलते हैं कार के अंदर एंड बात करते हैं इंटीरियर्स के बारे में। सो ये है इसकी फ्रंट डोर की लुक। ओवरऑल जो लुक है वो बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पर पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स दिए हुए हैं और गाड़ी को लॉक अनलॉक करने के लिए भी कंट्रोल्स दिए हुए हैं और ओवर को एडजस्ट करने के लिए कंट्रोल्स दिए हुए हैं। नीचे हमें वन लीटर की बॉटल रखने के लिए स्पेस मिल जाती है और स्पीकर्स की प्लेसमेंट मिल जाती है। जो लुक है गाड़ी की वो बहुत ही बढ़िया है। जो इसकी सीट्स है वो हमें हाइट एडजस्टेबल ऑप्शन के साथ मिल जाती है और जो इसकी कुशनिंग है वो बहुत ही बढ़िया है। आपको लॉन्ग रूट में थकावट नहीं होने वाली और जो इसके हेडरेस्ट है वो एडजस्टेबल आपको मिल जाती हैं। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर एंड बात करते हैं इसके फीचर्स के बारे में और इंटीरियर्स के बारे में। जो लुक है इंटीरियर्स की वो बहुत ही बढ़िया आपको देखने को मिलने वाली है। प्योर ब्लैक इंटीरियर्स आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। अब बात करते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में। जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की लुक है वो बहुत ही बढ़िया आपको मिलने वाली है। कंप्लीट डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। ये average trip A trip B distance to empty जैसे फीचर्स तो शो करेगा ही, लेकिन आपको यहाँ पर जब हाइब्रिड की मूवमेंट होगी, जब वो अपनी पावर मोटर को देगा तो ये आपको स्क्रीन में शो होगा, जो बहुत ही बढ़िया बात है। सो अब बात करते हैं इसकी स्टीयरिंग व्हील के बारे में। जो स्टीयरिंग व्हील की लुक है वो बहुत ही बढ़िया आपको मिलने वाली है। यहाँ पर हमें म्यूजिक सिस्टम के रिलेटेड कंट्रोल्स मिल जाते हैं। सेंटर में सुजुकी का लोगो मिल जाता है, क्रूज कंट्रोल मिल जाता है, टेलीफोनिक कंट्रोल्स मिल जाते हैं। ओवरऑल जो लुक है बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पर हमें जो स्टीयरिंग व्हील है वो टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है, जो बहुत ही बढ़िया फीचर है आज की डेट में। यहाँ पर हमें पुश स्टार्ट स्टॉप बटन भी मिल जाता है। अब बात करते हैं इसके म्यूज़िक सिस्टम के बारे में। तो यहाँ पर हमें नाइन इंचज़ का टच स्क्रीन सिस्टम मिल जाता है, जिसकी जो स्मूथनेस है, टच क्वालिटी है वो बहुत ही बढ़िया आपको देखने को मिलने वाली है। बहुत ही प्यारा लग रहा है। यहाँ पर आपको दो एसी वेंट्स मिल जाते हैं। नीचे आपको फुली क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है और उसके नीचे आपको इस वेरिएंट में वायरलेस चार्जिंग का भी ऑप्शन दिया हुआ है, जो बहुत ही बढ़िया फीचर है आज की डेट में। अब बात करते हैं इसके गियर बॉक्स के बारे में। तो यहाँ पर आपको सीवीटी गियर बॉक्स देखने को मिल जाता है, बहुत ही स्मूथ है और इसकी जो परफॉर्मेंस है बहुत ही बढ़िया आपको मिलने वाली है। और यहाँ पर आपको दो कप होल्डर रखने की स्पेस भी यहाँ पर दी हुई है। इस वेरिएंट में आपको आर्मरेस्ट भी देखने को मिल जाएगा, छोटा मोटा सामान आप यहाँ पर रख सकते हैं। ग्लव बॉक्स की अगर, अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको डिसेंट स्पेस के साथ ग्लव बॉक्स देखने को मिलने वाला है। सनवाइज़र की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको मिरर मिल जाता है विद लाइट, जो बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। और यहाँ पर आपको सनग्लास होल्डर भी देखने को मिलने वाला है और यहाँ पर आपको हेलोजन लैंप्स मिल जाएंगे। माइक्स भी आपको यहाँ पर दिए हुए हैं। ड्राइवर साइड भी आपको सनवाइज़र पे मिरर एंड लाइट्स आपको देखने को मिलने वाली है। सो ओवरऑल जो लुक है गाड़ी की वो देखने में बहुत ही बढ़िया है। फ्रंट से एक प्रीमियम आपको फील आएगी ज़रूर गाड़ी में जब आप बैठोगे। सो अब चलते हैं कार के पीछे, देखते हैं हमें क्या फीचर्स ऑफर कर रही है कंपनी। सो ये है इसकी बैक डोर की लुक। यहाँ पर हमें पावर विंडो का कंट्रोल मिल जाता है। उसके नीचे हमें वन लीटर की बॉटल रखने के लिए स्पेस मिल जाती है, स्पीकर की प्लेसमेंट मिल जाती है। सो ये है इसकी ओवरऑल लुक गाड़ी की। अब चलते हैं इसके अंदर एंड देखते हैं हमें क्या स्पेस मिल रही है। यहाँ पर हमें जो मेरे पैर है वो आगे तक जा रहे हैं, बहुत ही बढ़िया यार स्पेस दी हुई है, मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आ रही। और मेरे जो नीज़ की स्पेस है वो बहुत ही बढ़िया है, मुझे कोई भी थकावट नहीं होगी। यहाँ पर हमें एसी वेंट्स मिल जाते हैं, चार्जिंग पॉट्स मिल जाते हैं सी टाइप। ओवरऑल जो पीछे से लुक है गाड़ी की वो बहुत ही शानदार आपको देखने को मिलने वाली है। पीछे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं, तीनों एडजस्टेबल मिलेंगे और आर्मरेस्ट भी मिल जाता है with two cup holders. So ये है इसकी ओवरऑल लुक और बहुत ही बढ़िया गाड़ी आपको देखने को मिलने वाली है। सो ये थी इसकी सारी इंटीरियर्स की डिटेल। अब बात करते हैं इसके वर्डिक्ट के बारे में। सो ये थी Grand Vitara Zeta plus 2023 hybrid variant. मुझे गाड़ी बहुत ही बढ़िया फील हुई, बहुत ही प्रीमियम फील हुई, आपके लिए बेस्ट चॉइस बन सकती है। और यार 28 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज मिल रही है, और क्या चाहिए। सो, ऐसे ही वीडियोस देखते रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, Tushar vlogs को ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सो, मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, take care.